दोस्तो सभी स्मार्टफोन में फ्लेस लाइट दिया होता है जिसके इस्तमाल दोस्तो आप लोग कैमरा से फटोस किली करते समय या फिर आपके अंदरे में कहीं आने जाने के लिए करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं दोस्तो फ्लेस लाइट के अंदर इसके अलावा भी तीन कम्माल की खूथिया फिच्टर से मुखोने और जिसके बारे में दोस्तो 90% स्माटफोन यूजर्स को पता ही नहीं है इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको फ्लेस लाइट के तीन कम्माल की खूफिया फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसे देखकर दोस्तों आप चोप जाएंगे एंड बोलेंगे भाई यह सब फ्लेसलाइट के अंदर था और हमें पता ही नहीं है यह वीडियो दोस्तों उन सभी स्मार्टफोन यूजर्स के लिए है जिसके फोन में फ्लेसलाइट दिया गया है तो इस वीडियो को जरूर एंड तक देखना वीडियो पसंद आएगी तो लाइक को शेर कर देना तो आईए दोस्तों मैं आपको एक एक करके फ्लेसलाइट के टीनो खूफिया फीचर के बारे में बता देता हूँ जो की काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है और आपके फोन के अंदर फ्लेसलाइट दिया गया है अब जो सबसे पहला फीचर है दोसों उसके बारे में हम जाल लेते हैं जैसे कि हम दोस्तों फ्लेसलाइट को इस प्रकार से और अगर हमें दोस्तों इसकी रोशनी कम लगती हैं तो हम इसकी रोशनी को बढ़ा भी सकते हैं सही सुनगा इस आपने क्या आपको पता है कि फ्लेस लाइट की रोशनी को कैसे बढ़ाएं नहीं पता होगा ना मैं आपको बताऊँगा आप टेंशन मतलिए कैसे आप इसकी रोशनी को बढ़ा सकते हैं और मैं आपको लाइफ दिखाने वाला हूँ उसके लिए क्या करना यानि को फ्लेस लाइट का आइकॉन दिया गया है इसके उपर आपको लाइफ प्रेस करना है इस पर जैसे लाइफ रोषनी कर सकते हैं जैसे कि आप लेवल टू तक यहां पर बढ़ा सकते हैं अप देख लीजए इसकी रोशनी बढ़ गई इसे आप चाहिए तो level 5 तक कर सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ज़्यादा bright हो गया देख रहे हो कितना ज़्यादा इसकी रोशनी बढ़ गई और इसे अगर हमें आपर कम कर दें तो आप यहाँ पर देख लिजे रोशनी कम हो गई तो इस प्रगास से दोस्तों आप इसकी जो light है ना उससे काफी ज़्यादा increase कर सकते हो like यहाँ पर आपको देख लिजे कितना तेज यह जलने लगया पहले के मुगाबले तो यहाँ से दोस्तों आप इसकी रोशनी को आसानी से manage कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा रोशनी चाहिए ज़्यादा आप इसे light जलाना चाहते हैं तो ज़्यादा जला सकते हैं कम जलाना चाहिए तो कम जला सकते हैं आपके उपर depend करता है जितना आपको चाहिए उससाफ से आप इसे set कर सकते हैं तो यहाँ पर फिलाल हम इसे level 3 पर set कर देते हैं 4 पर उसके बाद हम done कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख लिए अब हमारा जो है जब भी हम flash light को on करेंगे तो level 4 पर जितना हमने set किया है उतना यहाँ पर रोशनी हमें मिलेगा तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसे trick का यूज करके अपने phone के flash light का जो रोशनी है उसे increase कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं तो यह पहली खूफिया features हो गई जो हमारे phone के flash light के अंदर दिया गया है अब दोस्तों मैं आपको flash light के दूसरे खूफिया feature के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके लिए बस आपको करना कै अपने phone का main setting इस प्रकार से open करेना है open करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीशे चले आना है नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक setting देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है accessibility आप यहाँ पर देख सकते हैं तो इसे इस प्रकार से आपको on करेना है on करेंगे तो यहाँ पर कई setting दिया गया है तो आपको advanced setting के उपर click करना है इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख लिए कई option दिया गया है तो आपको flash notification के उपर click करना है इस पर click करेंगे तो यहाँ पर दो setting है जो की बंद मिलेगा आपके phone के अंदर तो इसे दोस्तों यहाँ से आपको turn on कर देना है अब इसे on करने का फायदा क्या होगा ओ भी मैं आपको बता देता हूँ जब भी दोस्तों आपके phone पर कोई भी message आएगा कोई भी notification आएगा तो आपके phone का यह जो flash light है यह दोस्तों blink होगा जैसे कि रात के समय अगर आपका phone silent में है और आपको पता नहीं है दोस्तों कोई important message कर रहे है तो ऐसे मैं आपको पता नहीं चलेगा क्योंकि phone silent है लेकिन अगर आप यह setting on के रहेंगे तो यह जो flash light है यह blink होगा जिससे आप आसानी से पता कर सकते है कि हाँ आपके phone पर कोई notification आया कोई message आया है तो यह एक important setting है जिसे आप यहाँ से on कर सकते है ठीक है यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है और इंडिया से आप preview भी कर सकते है preview करेंगे तो कुछ इस प्रकार का दोस्तों blink होगा मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ यहाँ पर आप दिख लिए अपने important photos वीडियो को भी hide गर सकते है सही सुनगा इस आपने कैसे मैं आपको live दिखाता हूँ उसके लिए दोस्तों आपको वस यह application डाउलूड करना होगा जिसका link मैं आपको नीचे description में provide कर दूँगा वहाँ से आप download कर लेंगे तो उसके बाद आपको इसी open करेंगे open करेंगे तो यहाँ पर start to use के उपर click करना है यह पहली बार आपको setup करना होगा ठीक है यहाँ पर permission दे देना है यहाँ पर आपको search करेंगे application कहाँ पर इस प्रकार से आपको on कर देना है फिर back करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से यह open होगा तो आपको यहाँ पर long praise करना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक pin set करना है जो भी pin आप यहाँ पर रखना चाहें ठीक है अपने इसाब से आपको इपी pin set कर सकते हैं and confirm कर दीजे उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको question select कर लेना है जिसका answer आपको यहाँ पर कुछ भी type कर लेना है and save कर देना है ठीक है इस प्रकार से आपको करना है अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो image हो गया, audio हो गया, video हो गया सब कुछ का option यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर दोस्तों आप यह सब hide कर सकते है जैसे कि हम home पर आ जाएंगे तो यह application एकदम normal torch जैसा यानि कि flash light जैसा ही दिखता है इसे अगर आप open करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ही open होगा यहाँ से दोस्तों आप flash light को भी जला सकते है उसके लिए आपको यहाँ पर permission देना होगा ठीक है, इस प्रकार से आप permission दे देंगे तो flash light को भी आप यहाँ से जला सकते है और यहाँ से बंद भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप यहाँ पर long phrase करते हैं तो दोस्तों आप से यहाँ पर password मांगा जाएगा जो password आपने भी set किया है उसे डालेंगे तो आप अपने खूफिया vault के अंदर आ जाएंगे और यहाँ पर जो जो आप छिपाये रहेंगे उसे आसानी से देख सकते हैं यहाँ पर image हो गया ठीक है इसे यहाँ पर आप छिपा सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर एक photo अपने छिपा रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आप यहाँ पर अपनी जो भी चीज़े हैं उसे hide कर सकते हैं ठीक है तो यह दोस्तो तीन कम्माल की खुफिया फीचर से जो दोस्तो हमारे फोन के फ्लेस लाइट के अंदर होती है जिसे आप अपने स्मार्पॉन में आसानी से यूज कर सकते हैं तो अगर आपको दोस्तो यह वीडियो पसंद आई तो इससे वीडियो को लाइक को शेर कर देना थेंक्यों दोस्तो बाइबें टेक केर